shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
मिस्टर देवधर, आप मिरेकल की बात कर रहे हैं।
मैं अपनी बहन के चेहरे की बात कर रहा हूं।
देवधर साहब, मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं कि आपकी बहन का चेहरा वैसा नहीं हो सकता जैसा कि पहले था।
मुझे मेरी बहन का चेहरा वैसा ही चाहिए जैसा था।
देखिए, आप समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। इसके लिए हमें एक नहीं कई सर्जरी करनी पड़ेंगी और इन सब में लाखों रुपए खर्च हो जाएंगे।
वो तुम्हारी प्रॉब्लम नहीं है डॉक्टर, वो मेरे बेटे की प्रॉब्लम है, हमारे परिवार की प्रॉब्लम है।
क्या हुआ देवधर?
कुछ नहीं। पहले जब सुना करता था कि किसी लड़की पर तेजाब फेंक दिया गया है या किसी लड़की को दहेज के चक्कर में जला दिया गया है, माँ बाप को घर से निकाल दिया, तब समझ में नहीं आता था कि ऐसे लोगों के साथ क्या करना चाहिए। लेकिन अब समझ में आ गया कि ऐसे लोगों के साथ क्या करना है। लिस्ट बनाओ, उन सबको सबक सिखाना है।
Child rapist roaming free, Anuj Bhatia. पिता को नहीं मिला इंसाफ। 7 साल बाद हारा बेटी की हत्या का मुकदमा, इसका भी नाम लिख।
Dowry victim dies in hospital, Mandeep Singh.
ए गोगी, बाकी सब लिस्ट बाद में, सबसे पहले इस हरामी का नाम लिख।
क्या नाम है इसका?
अनूप गोसाई। लिख इस साले का नाम। इसने 13 साल की बच्ची के ऊपर एसिड फेंका।
याद कर तूने क्या किया था। याद कर, याद कर, याद कर। याद कर उस लड़की का चेहरा जो तेजाब मारने से पहले था, और फिर सोच तेजाब मारने के बाद उस लड़की का चेहरा कैसा हुआ होगा, कितनी तड़पी होगी वो। उसके जले हुए चेहरे को देखकर उसके मां बाप भाई बहन पर क्या बीती होगी, क्या बीती होगी उस लड़की पर जब उसने अपना जला हुआ चेहरा आईने में देखा होगा। किसी का चेहरा बिगाड़ने के लिए तेजाब की एक बूंद काफी है, मगर तूने उसके चेहरे पर तेजाब से भरा हुआ पूरा बल्ब फेंका था। घबरा मत, ये तो पानी था, तेजाब तो अब मारूंगा।
ब्रेकिंग न्यूज में हम आपको बता दें, ऐसा लगता है जैसे कोई गिरोह हिट लिस्ट बनाकर लड़कियों पर तेजाब फेंकने वालों और अपराधियों की हत्याएं कर रहा है। जहां पुलिस हैरान है, वहीं आम जनता इन हत्याओं से खुश नजर आ रही है। आज तक की खास रिपोर्ट।
ये लो 50 लाख रुपए, अब तो मेरे बेटे को छोड़ दो।
छोड़ देंगे। कल सुबह तुम्हारा लौंडा तुम्हारे घर पहुंच जाएगा।
देवधर, क्या हम पैसों के लिए इसके लौंडे को छोड़ देंगे?
इन पैसों से उन मासूम लड़कियों का इलाज होगा जिनकी जिंदगी इन जैसे कमीनों ने बिगाड़ी है। उस लौंडे का तो वही हशर होगा जो बाकी सबका हुआ है।
सलाम वालेकुम अफजल भाई।
वालेकुम सलाम।
लीजिए, इसमें 2 लाख रुपया है आपके लड़के रैना का इलाज के लिए।
बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। अब तक तो कोई खड़ा ही नहीं हुआ था हमारे लिए।
आप फिक्र मत कीजिए अफजल भाई, कभी भी कुछ भी चीज़ का ज़रूरत पड़े हमको याद कीजिए, हम लोग आएगा। कभी भी कुछ भी काम हो, एनी टाइम हमको याद कीजिएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया।
ये लो हमारा कार्ड रखो।
हाँ? कौन?
तुम्हारा भाई।
मिस्टर नथानी, पुलिस समीर को अपराधी मान रही है। उनका कहना है समीर ने नीता शर्मा को बिल्डिंग से गिराकर मार डाला है। इसके बावजूद भी आप उनका केस लड़ रहे हैं, यहां तक कि उसकी जमानत भी करवा दी है। आपको नहीं लगता कि ऐसे अपराधी को?
एक मिनट, एक मिनट, आप लोग समीर के नाम के साथ अपराधी शब्द का इस्तेमाल ना करें। उस पर अपराध अभी साबित नहीं हुआ है, मामला कोर्ट में है।
मगर पुलिस का कहना है कि समीर के खिलाफ पक्के सबूत हैं। ऐसे में क्या आप ये केस जीत पाएंगे?
कहना और उसे साबित करना ये दो अलग अलग बातें हैं। सच और झूठ का फैसला कोर्ट में हो जाएगा।
एक और सवाल mister Nathani, आपसे sir.
No more questions please, you can go now.
Sir please give us the answer sir.
चलिए चलिए बाहर चलिए, चलिए।
Sir आपको जवाब देना पड़ेगा सर। एक क्वेश्चन सर।
अब और सवाल नहीं, please बाहर चलिए, सब लोग बाहर चलिए, प्लीज प्लीज एक्सक्यूज मी, please बाहर चलिए, चलिए आप लोग बाहर, सबको बाहर चलिए, चलिए भाई साहब आप भी चलिए, प्लीज बाहर चलिए।
Sir sir.
अरे क्या कर रहे हो, ये क्या है?
कौन है आप लोग?
समीर कटियाल का केस तू लड़ रहा है और तेरा केस हम।
क्या चाहते हैं आप लोग? ये कहां ले जा रहे हैं आप लोग? समीर तुम?
हाँ वकील साहब, ये वही समीर है जिसका केस आप लड़ रहे हैं। समीर, वकील साहब को डिटेल में बताओ कि तुमने उस लड़की के साथ क्या क्या किया, ताकि ये तुम्हारा केस ठीक तरह से लड़ सकें। चल बता।
रात के 9 बजे थे।
इधर नहीं, उधर।
रात के 9 बजे थे। मैंने उसे धौला कुआं से उठाया, फिर चलती गाड़ी में उसके साथ रेप किया। उसके बाद मैं उसे यहां लेकर आया और उसने दरवाजे में अपने पैर फंसा लिए। निकाल पैर। और यहां भी उसके साथ रेप किया।
मैंने उससे कहा कि अगर तुमने ये बात किसी को बताई तो मैं तुझे छत से नीचे फेंक दूंगा। वो लगी भागने। मैं समझा ये जरूर बता देगी और मैंने उसको छत से नीचे फेंक दिया।
क्यों वकील साहब, पिता को नहीं मिला इंसाफ, 7 साल बाद हारा बेटी की हत्या का मुकदमा। Is Delhi safe for women? Crime against women rises. Delhi ऊंचा सुनती है। बलात्कारी कोर्ट से बरी, dowry victim dies in hospital. एक और दहेज हत्या। और ये सब हेडलाइंस आप जैसे वकीलों की वजह से होती हैं। इसलिए आप जैसे वकीलों का जिंदा रहना ठीक नहीं।
देवधर देवधर गुंडे कापे थर थर थर। सिमरन, आप देख सकती हैं हमारे पीछे सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं, हर उम्र हर तबके के लोग शामिल हैं। आइए इनसे बात करते हैं। क्या देवधर का रास्ता सही है?
और कोई रास्ता है तो आप बताइए। रेहाना के केस में क्या हुआ? सरेआम उसे गोली मार दी और कोर्ट ने उसे छोड़ दिया।
राजीव की मां से जाके पूछो उसके दिल पर क्या बीत रही है।
रागिनी का रेपिस्ट पॉलिटिशियन की ताकत की वजह से बच गया, लेकिन अब नहीं बचेगा।
पुलिस का दावा है कि वो इस देवधर को गिरफ्तार करके ही रहेगी।
किस किस देवधर को गिरफ्तार करेगी पुलिस? मैं भी देवधर हूँ।
मैं भी देवधर हूँ।
मैं भी देवधर हूँ।
मैंने तो अपना सरनेम ही चेंज कर लिया है, शर्मा से गांधी हो गया हूँ, गांधी।
देवधर जो कर रहा है वो पुलिस को करना चाहिए।
क्या आप कुछ कहना चाहती हैं देवधर के बारे में?
मैं सीता देवी नहीं हूँ, पर देवधर गांधी मेरा बेटा।
ऐसे जुलूस शहर के हर कोने से निकल रहे हैं। अब हमें ये देखना है कि प्रशासन और पुलिस इस देवधर गांधी की आंधी को कैसे रोकती है। कैमरामैन राजा के साथ अदिति पंडित, नॉर्थ प्लेस, दिल्ली।
वो लोग दो आदमियों को जबरदस्ती इस बिल्डिंग में लाए, ऊपर ले गए, ऊपर से उठाकर नीचे फेंक दिया। तुम कहां थे उस वक्त?
देवधर संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं।
मिलॉर्ड, अब मैं उस बिल्डिंग के सिक्योरिटी गार्ड राम सहाय को बुलाने की इजाजत चाहता हूं। हां तो राम सहाय, तुमने उन दोनों को ऊपर खींच कर ले जाते हुए इन्हें देखा था ना?
नहीं साहब, मैं इन्हें जानता भी नहीं साहब।
हम लोग जीत गए, जीत गए हम लोग, जीत गए।
क्या आप पॉलिटिक्स में जाना पसंद करेंगे? विपक्षी ने कहा है कि इस लड़ाई में वो आपके साथ हैं।
तो क्या विपक्षी पार्टी ज्वाइन करेंगे?
एक्सक्यूज मी सर, क्या आप अपनी नई पार्टी बनाने की सोच रहे हैं?
क्या हिंसा का ये रास्ता सही है? गांधी जी ने कहा था कि आग के बदले आग लेने की भावना से सारी दुनिया अंधी हो जाएगी।
गांधी जी आज होते तो शायद ये ना कहते। आज वो लाठी चलने के लिए नहीं, अपनी हिफाजत के लिए उठाते और इसे बदले की भावना नहीं, अपने आत्मसम्मान की रक्षा कहते। और अगर आप ये सब नहीं कर सकते तो अंधा होना ज्यादा बेहतर है।
नेगी के साथ मेरी मीटिंग फिक्स कराओ।
कहिए, कैसे याद किया आपने मुझे?
मिस्टर नेगी, आप तो जानते हैं कि आज देवधर गांधी कितनी ऊंचाई तक पहुंच चुका है। लोग कानून और पुलिस से ज्यादा गांधी पर भरोसा करने लग गए हैं। वो कहीं भी जाकर किसी के साथ कुछ भी करता है। देवधर गांधी आज आतंक और दहशत का नाम बन चुका है।
जानता हूं।
वो हर मामले में बच जाता है क्योंकि उसके खिलाफ कोई सबूत ही नहीं मिलते। अरे उसके खिलाफ कोई बोलने को तैयार नहीं होता। हमारे क्राइम सेल के इंचार्ज मिस्टर राठौड़ हैं, जो आज तक गांधी पर अंकुश लगाने में नाकाम रहे हैं।
मैं चाहती हूं कि वो फाइल मिस्टर राठौर के पास रहे, लेकिन केस आप ऑपरेट करें। ये रही उसकी फाइल, इसमें उसके सारे डिटेल्स मिलेंगे।
<laughs> कंधा राठौड़ का, बंदूक मेरी। क्या मैं जान सकता हूं अचानक ये गांधी पर अंकुश क्यों कसा जा रहा है?
वो ऐसा है कि
रहने दीजिए उर्मिला जी, रहने दीजिए। अब असली बात मैं आपको बताऊं, गांधी पर आप अंकुश इसलिए लगाना चाहती हैं क्योंकि उसके हाथ उन अमीरों के गले तक पहुंच चुके हैं जिनकी डोनेशन की वजह से आपकी पार्टी चलती है। खैर, इस काम की कीमत क्या होगी मैं आपको शाम तक बता दूंगा, मगर इससे पहले मेरी भी एक बात है। यह ऑपरेशन मैं अपने तरीके से करूंगा और उसमें मुझे किसी की दखलंदाजी पसंद नहीं।
मंदर,
तू ऐसी बातें कर रही है मां? क्या गलत कर रहे हैं हम लोग? अंजलि का बदला लेना गलत है? उसके जैसे सैकड़ों बेबस लड़कियों के परिवारों की मदद करना गलत है? कानून से खेलने वालों को सबक सिखाना गलत है? मां, वो लोग हमें बदनाम कर रहे हैं, झूठे केसेस बना रहे हैं हम पर। मेरे दोस्तों को कुत्तों की तरह मारा जा रहा है और तू कह रही है कि शहर छोड़कर चले जाएं।
तू कुछ गलत नहीं कर रहा है, कुछ नहीं। लेकिन फिलहाल हमें इस शहर को छोड़कर जाना है देवधर।
नहीं मां, ये शहर छोड़कर नहीं जाएंगे हम लोग।
तू आज ये बात इसलिए कह रहा है ना क्योंकि मैं तेरी सौतेली माँ हूँ। इस घर में आने से पहले मुझसे क्या कहा गया था? सीता उस घर में एक 3 साल का बच्चा है जिसे संभालने वाला कोई नहीं है। मैं इस घर में किसी की बहू या बीवी बनकर नहीं आई थी, तेरी माँ बनकर आई थी।
आपकी रजिस्ट्री आई है।
कहाँ से?
पुलिस डिपार्टमेंट से।
हाँ?
माँ, इसका सिलेक्शन हो गया है, जाने देना इसको इंटरव्यू के लिए।
इसकी हिम्मत कैसे हुई? देवा, एक तू है जो घर से बाहर जाते वक्त भी पूछ कर जाता है, और ये मतलब कि पुलिस में जाने का फैसला कर लिया, मैं बताया तक नहीं।
इसीलिए नहीं बताया कि तुम मना कर दोगी।
तुझे क्या लगता है तू अकेले सिस्टम को ठीक कर देगा? तू नहीं जाएगा पुलिस में।
मैंने फैसला कर लिया है कि मैं पुलिस में जाऊंगा। देखता हूं तुम कैसे रोकती हो मुझे।
उल्टी बात मत कर।
सॉरी भैया।
माँ, मान जाना, जाने देना इसे।
मैं तो बस इतना जानती हूँ देवा कि अगर ये पुलिस में गया तो पुलिस हमारे घर आएगी।
Good morning sir. Good morning sir.
Good morning.
Good morning sir. Good morning sir.
Good morning.
Good morning sir. Yes sir.
Akash Sharma son of SP Sharma.
तुम्हारी एजुकेशन मेरठ में हुई है?
Yes sir.
भाई, तुम्हारे सर्टिफिकेट्स बता रहे हैं कि तुम एक अच्छे स्टूडेंट ही नहीं बल्कि बहुत अच्छे स्पोर्ट्समैन भी हो। You had all the options. ये पुलिस फोर्स ही क्यों?
मैं पुलिस फोर्स की बहुत रिस्पेक्ट करता हूं सर, और मैं समझता हूं कि समाज में पुलिस की भूमिका बहुत अहम है।
अच्छा, तुम्हारे इस डिसीजन पर तुम्हारे फादर का क्या रिएक्शन था?
मेरे फादर नहीं है सर।
ओह।
मेरे बड़े भाई ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है सर।
तुम्हारे बड़े भाई क्या करते हैं?
जी, वो रिक्शा चलाते हैं।
आई सी। भाई, एक रिक्शा चलाने वाला आदमी अपने छोटे भाई को इस तरह पढ़ा लिखा कर इस मुकाम पर पहुंचा है, ये तो बहुत बड़ी बात है, काबिल तारीफ है। मैं तुम्हारे भाई से मिलना चाहूंगा।
श्योर सर, मैं खुद इन्हें भेजूंगा sir.
Well young man, you are selected for the training. Wish you all the best.
Thank you sir, thank you very much.
You welcome.
भैया, भैया मैं सेलेक्ट हो गया।
अच्छा,
भैया मैं सेलेक्ट हो गया, भैया मैं सेलेक्ट हो गया। मेरी डिग्री देखकर सर बहुत खुश हो गए, आपके बारे में पूछने लगे, और जब मैंने उन्हें यह बताया कि मेरा भाई रिक्शा चलाता है तो वो और ज्यादा खुश हो गए। इनफैक्ट वो तो आपसे मिलना भी चाहते हैं।
ठीक है, मैं उन्हें मिल लूंगा, लेकिन पहले जाकर माँ को ये खुशखबरी दे।
ओके भैया।
तुम मन लगा के ट्रेनिंग करना और घर की फिक्र बिल्कुल मत करना।
जी जी भैया।
ये रख, रास्ते में काम आएंगे।
भैया।
साहब, आपसे कोई देवधर शर्मा नाम का आदमी मिलने आया है।
नमस्ते,
नमस्ते।
मैं आकाश शर्मा का भाई हूं। आपने मुझे बुलाया था।
Please sit down. भाई, तुम्हारे छोटे भाई ने जब मुझे बताया कि रिक्शा चला चला के किस तरह तुमने मेहनत करके उसे इस मुकाम पर पहुंचाया, मैंने सोचा मुझे तुमसे जरूर मिलना चाहिए और मुबारकबाद देना चाहिए। आकाश एक बहुत ही भाग्यशाली लड़का है जिसे तुम जैसा भाई मिला।
इसमें तो उसकी अपनी मेहनत और लगन है। मैंने तो उसे सिर्फ।
नहीं नहीं, बिल्कुल गलत। अगर तुम्हारा सपोर्ट नहीं होता तो उसे इस मुकाम पे आने में बहुत देर लगती। Now he has been selected. Wish you all the best.
Thank you.
एक बार क्या हुआ, एक शराबी बियर बार में आया और बारमैन को सीधा बोलता है, ए जल्दी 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 से एक पैक दे, लड़ाई होने वाला है, लड़ाई होने वाला है।
2 मिनट।
उसने धपाक से दिया, ये बिना पानी के पी गया, धपाक। रिपीट रिपीट रिपीट, एक पैक और दे, लड़ाई होने वाला है, लड़ाई होने वाला है। ए रुक रे, क्या लड़ाई लड़ाई बोल रहा है, कभी होगा लड़ाई? अभी जब तू पैसा मांगेगा। इसको क्या हुआ? अरे क्या हुआ भाई, क्या हुआ क्या? ओ बताओ ना।
ए चलना, काम कर अपना।
अरे बता तो सही।
आधे घंटे से पैसेंजर बैठे हुए इधर, दिमाग घुमा हुआ है, भेजा खराब नहीं करना, समझा ना?
मैं करता हूँ, मैं कुछ करता हूँ, मैं कुछ मदद करता हूँ तुम्हारा।
अरे मेरा मैकेनिक अभी आने वाला है।
अरे पर काहे को, काहे के लिए? मैं हूं ना, मेरे को आइडिया, बहुत आइडिया है।
ऑटो बना देता हूँ ना मैं साहब।
अरे मैं ना पैसे के झाड़ में, अरे अरे
अरे मैकेनिक है।
अरे मैं बना देता हूँ ऑटो साहब।
तू चलना यार, तू जाना, तू जाना, मैं है ना यार, पैसे के झाड़ में लगते क्या? मेरे को आइडिया है स्टार्टिंग का, हाँ बहुत आइडिया। तू बैठ बैठ, मैं स्टार्ट कराता हूँ, बैठ ना तू बैठ। <laughs> हाँ ये देख, ये लिया, ये घुमाया। हाँ अभी स्टार्ट कर, करना स्टार्ट कर। आइडिया मेरे को हुआ हुआ। अरे यार एक सेकंड, ऐसा होता तो था ऐसा। अभी कर, होएगा उन लोग का क्या मीटर लोग का पूरा सिस्टम देखा। हाँ हाँ होएगा होएगा, जोर से जोर से मारना। होता है होता है, स्टार्ट होता है, होता है स्टार्ट। हाँ नहीं पहले भी हुआ था।
आजा मैं तेरे को स्टार्ट करके बताता हूँ।